नमस्का आज हम बनाएंगे पिनट बैंगन आएए देखते हैं पिनट बैंगन बनाने के लिए हमें किन सामगरी की आवशक्ता होती है धाई सो ग्राम बैंगन दो मध्यमाकार के महीन कटे हुए प्याज एक बड़ा चमच कसा हुआ अत्रक एक नीबू दो हरी मेर्च तीन चार लहसुन की कली दो बड़े चमच मुफली का पेस्ट एक बड़ा चमच देशी घी आधा छोटा चमच पिसा लाल मेर्च आधा छोटा दालचीनी चार लॉंग आधा छोटा चमच चीनी नमक स्वादा नमसा और खी सबसे पहले हम पैंगन को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे लैसन मिर्च का पेस्ट त्यार कर लेंगे दो लॉंग छौप के लिए अलग निकाल कर बचे हुए दो लॉंग दालची का पॉड़र कर लेंगे मुफली का पेस्ट बनाने के लिए मुफली को थोड़ी दे पानी में भीगो कर उसके बाद थोड़ा पानी डालकर इसको मिक्सर में पीस लेंगे और मुफली का पेस्ट त्यार हो जाएगा यह हमने बैंगन को गोल-गोल मोटे टुकड़ों में सबी सामगली त्याल है अब हम बनाएंगे पिनट पेंगे यह हमने कठाई गरम होने के बाद घी डाल दिया है कि घी गर्म हो रहा है कि इसमें हम सबसे पहले लॉंग डालेंगे कि उसके बाद महीन कटा हुआ प्याज कि अबचल का गुलाबी होने तक ठूँएंगे इसमें लेशुण और भरी मिर्च का पेस्ट रालेंगे कि प्याज हलका गुलाबी प्हों गया है इसमें लेशुण मिर्चा का पेस्ट डालेंगे आप इसमूर कर्दुकस याओवा अग्रफ दालें खाले कि एकेश एक अग्रफ एक्रफ आप बштया है याल कर्फ जास कनित अग्रफ हाफ बड़त podrस्त दिते काम है हम एक ए न्हाना अग्र है एक क ए के विकाश्यर कामалосьै और प्यार अच्छी तरफ तरफ भुन लिया है इसमें हम अब मोगली का पेस्ट टालेंगे इसको प्यार पेसाथ अच्छी तरफ तरफ निस्ट करनेंगे और एक से दो मिर्च पॉर्डर डालेंगे काली मिर्च पॉर्डर लॉंग डाल चीनी और इलाची मिक्स करके जो पॉर्डर तयार किया है हमने अब यह हमारा मूत्री का बशादा अच्छी तरफ दो इसमें अब हम डालेंगे डालेंगे अब हम थोड़ा हीन लेंगे थोड़ा पानी डालकर इसको मिक्स करेंगे एक से देव चम्मच पाई डालेंगे चुटकी भर नहीं में और इसको उपर से डाइनेंगे अब इसे थोड़ी देल रख पकने के लिए छोड़ देंगे झालेंगे पिनल बैगन बिल्कुल तयार है बहुत से लोगों को बैगन का स्वाद पिल्कुल नहीं पसंद आता है लेकिन उन्हें यह पिनल बैगन को प्रस्ट स्वाद का स्वाद भी जरूर पसंद आएगा ऐसे ही नए स्वाद चानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नएने स्वाद का लुद्फ फुटाईए धन्यवाद का